आज हम पढ़ेंगे अर्थवर्म्स के बारे में और हमारी कहानी का नाम भी यही है Gadawila Earthworms. Earthworm यानी कि केचुआ। केचुआ आप सभी ने देखा होगा, ये किसान के मित्र कहे जाते हैं, फ्रेंड ऑफ अ फार्मर। क्यों कहे जाते हैं ये आज हम इस कहानी में देख लेंगे। Look, this is my grandpa's vegetable garden. ये मेरे दादाजी का वेजिटेबल गार्डन है। What is that earthworm doing here? ये केचुआ यहाँ पर क्या कर रहा है? The earthworm burrows underground. I look carefully. There are a lot of worms. केचुए ज़मीन के अंदर जा रहे हैं। मैं उनको बहुत सावधानी पूर्वक देख रही हूँ। वहाँ पर बहुत ढेर सारे केचुए हैं। Look, they burrow deeper and deeper. वो अंदर ही अंदर और गहरे जा रहे हैं। This loosens the soil and allows air to travel up to the surface. ये मिट्टी को ढीला बनाते हैं जिससे हवा आराम से सरफेस के अंदर नीचे आ जाती है। सरफेस मीन्स सतह के नीचे आ जाती है। Because of these holes seeds are easy to plant. In holes की वजह से जो बीज हैं उनको इजीली हम प्लांट कर पाते हैं। Seeds need air to grow. The earthworms work makes it easier for seeds to sprout. बीज ग्रो करने के लिए हवा की ज़रूरत होती है और जो केचुए होते हैं वो बीज के अंकुरण को बहुत आसान बना देते हैं। My grandpa also turns the soil. मेरे दादाजी भी सॉइल यानी मिट्टी को टर्न्स करते रहते हैं, यानी कि उसकी गुड़ाई करते रहते हैं। As the earthworms dig down, the soil around them moves. This makes thin tunnels. जब केचुए नीचे डिगिंग यानी कि खुदाई करते हुए नीचे जाते हैं तो उनके चारों तरफ की सॉइल लूज हो जाती है और छोटी-छोटी टनल्स सुरंग टाइप की बन जाती है। Now it is easy for plant roots to grow. अब इसकी वजह से जो पौधों की जड़ें हैं उनको बढ़ने में बहुत मदद मिलती है, आसानी हो जाती है। But that's not the only reason tunnels are so important in grandpa's garden. लेकिन केवल इसी वजह से टनल इम्पॉर्टेंट नहीं है दादाजी के गार्डन में। Rain water flows through these tunnels. जो बारिश का पानी होता है वो भी इन टनल्स यानी छोटी-छोटी नालियों के द्वारा नीचे सॉइल में जाते हैं, मिट्टी में जाते हैं। Water reaches the roots of the sprouting seeds. पानी उनकी रूट्स में जाता है यानी कि जड़ों में जाता है जहाँ पर बीज अंकुरित हो रहे हैं। The roots then absorb the water, sending the water up to the plant. और इसके बाद जड़ पानी को अवशोषित करती है और पौधों को ऊपर तक पहुंचाती है।
The little earthworm actually helps my grandpa, but how does it moves all that dirt? ये जो छोटे छोटे केचुए हैं वो मेरे ग्रैंडपा की बहुत मदद कर रहे हैं, लेकिन वो गंदगी जाती कहाँ है जो उनके घूमने से होती है? Earthworms actually swallow some of the soil. They do not have teeth. The soils are digested inside the worms' bodies. केचुए मिट्टी को निगल जाते हैं, उनके दांत नहीं होते हैं और वो जो मिट्टी होती है उसको पचा कर और वो मिट्टी केचुए की बॉडी के अंदर पच जाती है। Worms also expel their waste just like us. और ये जो केचुए हैं वो भी उसी तरह वेस्ट निकालते हैं जैसे हम लोग अपने शरीर से वेस्ट निकालते हैं। Earthworms waste give garden soil important nutrients. जो केचुए के वेस्ट है वो गार्डन के सॉइल को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण न्यूट्रिएंट्स देते हैं। खनिज लवण और जो भी उनकी आवश्यकताएँ होती हैं, पोषक तत्व सारे गार्डन की सॉइल को मिल जाते हैं। If there were no worms, the soil would not have all the nutrients or food that the plants need. These nutrients fertilize the plants to help them grow. यदि ये केचुए ना हो तो मिट्टी को वो सभी न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व और खाना नहीं मिल पाएगा जो पौधों के लिए आवश्यक है। ये न्यूट्रिएंट्स फर्टिलाइज the plant, ये सभी पोषक तत्व पौधे को पोषण देते हैं और उनको बढ़ने में सहायता करते हैं। यानी केचुए के बारे में यदि आप और जानना चाहते हैं तो ये भी देखें। Earthworms are the main contributors to enriching and improving soil for plants. केचुए अर्थवर्म्स मिट्टी को बहुत ही ज़्यादा पोषक तत्वों वाला बनाते हैं। Earthworms create tunnels underground by burrowing which aerated the soil to allow air, water and nutrients to reach deeper within the soil. Earthworms tunnels यानी छोटी छोटी नालियाँ बनाते हैं, अंडरग्राउंड नालियाँ, जिससे कि पौधे को हवा, पानी और न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं। Earthworms eat the soil which has organic matter. Earthworm soil खाते हैं जिनमें ऑर्गेनिक मैटर होते हैं, जैसे कि डिकेइंग वेजिटेशन और लीव्स, जो कि सड़ी गली पत्तियाँ और जो मिट्टी में होती हैं उनको खा लेते हैं। Plants can not use this organic matter directly. Plant ये ऑर्गेनिक मैटर डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन after the organic matter is digested by the earthworms, जब ये ऑर्गेनिक मैटर अर्थवर्म द्वारा पचा लिए जाते हैं, then earthworms release waste from their bodies called casting. तब अर्थवर्म्स यानी कि केचुए अपने बॉडी से ये वेस्ट रिलीज करते हैं जिसे हम कास्टिंग कहते हैं। कास्टिंग कंटेन्स मैनी न्यूट्रिएंट्स, उस कास्टिंग में बहुत ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं। That plants can use, some people even use earthworms.
जो कि प्लांट्स द्वारा आसानी से यूज़ कर ली जाती है। कई पीपल भी यानी कई लोग भी अर्थवर्म्स को कास्टिंग के लिए अपने गार्डन में यूज़ करते हैं as a fertilizer. Earthworm is made of about hundred to one fifty segments. केचुए सौ से एक सौ पचास खंडों से मिलकर बने होते हैं। Earthworms either contracts or relax each segment independently. केचुए अपनी बॉडी को संकुचित करते हैं या रिलैक्स करते हैं, जिससे कि बॉडी मूवमेंट होता है, बॉडी लंबाई में बढ़कर और फिर मूव करती है। Earthworm do not have lungs. Earthworm में फेफड़े नहीं होते। Earthworms reproduce through eggs. Earthworms eggs यानी अंडों द्वारा प्रजनन करते हैं। अर्थवर्म की लाइफ साइकिल है सबसे पहले कि वर्म यानी कि जो कृमि है, कीड़ा है, फिर उससे कोकून बना, फिर उससे हैचिंग होकर अर्थवर्म एक नया निकलेगा। अर्थवर्म में तीन मेन पार्ट होते हैं, एक एंटीरियर और एक पोस्टीरियर पार्ट, और बीच में एक छोटा सा उभरा हुआ भाग होता है जिसे हम क्लाइटेलम कहते हैं। तो ये था अर्थवर्म के बारे में थोड़ी सी शॉर्ट जानकारी। ये किसानों के लिए कितना यूज़फुल है ये आप इस बात से समझ सकते हैं कि कई किसान इसको फर्टिलाइज़र के रूप में यूज़ करते हैं। अर्थवर्म सॉइल को बहुत ही ज़्यादा एरेटेड और न्यूट्रिएंट से भरपूर बनाते हैं। इस that's why earthworm is called friend of a farmer, यानी कि अर्थवर्म को किसान का मित्र कहा जाता है। चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपसे, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।